नमस्कार, सुनालिका गौर्मे किचन में आपका स्वागत है आज हम सिखेंगे दही के शोले बनाने की विदी दही के कबाब भी इसको कहते हैं शाम के नाश्टे में बनाएं ये बहुत ही जादा टेस्टी और सॉफ्ट बनता है बच्चे भी से बहुत पसंद करते हैं तो सारी सामगरी हमने यहां बॉक्स में दी हुई है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ये देखिए हमारे दही के कबाब कितने स्वादिस्ट और बढ़िया बने हैं इसको बनाएं आप अच्छे से प्रक्रिया हम शुरू करते हैं जाना चाहिए था निकल जाना चाहिए ये हमारा दही दो घंटे के बाद ऐसा है इसको मैश कर लेंगे अब इसमें सारी सामगरी मिलाएंगे जिसमें हैं टमाटर, हरी मिर्च, प्याज, पतले कटे हुए, मिर्ची पाउडर, नमक, स्वादा नुसार और ब्लैक पेपर पाउडर यहां पे हमने डाला है साथ ही साथ धनिया पत्ता को भी आड़ करेंगे अच्छे से मिला लेंगे अब थोड़ा पानी लेंगे और ब्रेट स्लाइस को इसमें डुबो कर पानी को बिलकुल बढ़िया से निचोड देंगे उसमें स्टफिंग को डालेंगे, भराबन को हमने इसमें डालिया है और पानी को निचोडते हुए हम इसको अच्छे से शेप देंगे यह देखिए हमने इसको बढ़िया से शेप दिया है साथी साथ पानी को भी हम निकाल रहे है इसमें जो भी एक्स्ट्रा पानी है वो निकल जाना चाहिए यह हमारा shape बहुत ही अच्छा है इसी प्रकार हम बाकि दही के शोलो को भी भर लेंगे यह दही के कबाब को भी शेप दे देंगे और यह है देखिए हमारा बहुत ही अच्छा सब तियार हो चुका है तो सभी कबाब हमने त्यार कर लिए है एक पैन में तेल गरम करके रखके साबधानी पुरवक हम सारे कबाब को उसमें डालना शुरू करेंगे तो यह देखे हमने इसमें सब कबाब को डाल दिया है बढ़िया से तेल बहुत ही गरम है तो ध्यान पुरवक डाले इसको बीच बीच में पलटते रहे ताकि एक तरफ से जादा लगे नहीं और बहुत भी बढ़िया से हमारा एक सार रंग आए इस कबाब का या शुरू का त तो यह हमने पलेट दिया यह देखे अब बिल्कुल निकालने वाला गोल्डन ब्राॉण कलर हमारा आ गया है तो अब हम इसको प्लेट करेंगे तो इसको आप साबधानी पुरवक निकाल ले यह दः के शुले को हमने निकाल लिया है यह देखे बहुत ही टेस्टी दिख र करे हमारे वीडियो को लाइक और शेयर करे हमारे चैनल को सब्सक्राइब करे थैंक यू